लोकसभा चुनाव 2024 की तिथियों की घोषणा भारतीय निर्वाचन आयोग यानी केंद्रीय निर्वाचन आयोग के द्वारा की जा चुकी है। आप सभी को पता है लोकतंत्र का सबसे बड़ा महोत्सव यानी लोकसभा चुनाव आयोजित होने वाले हैं, जो कि अप्रैल माह से शुरू होंगे, 28 अप्रैल से शुरू होंगे और 4 जून को पूरा परिणाम आपके सामने आ जाएगा। अब एज अ एस्पिरेंट या फिर एज अ जागरूक नागरिक होने के नाते हमें पता होना चाहिए कि अगर ये लोकसभा चुनाव आयोजित हो रहे हैं तो संबंधित प्रश्न कौन-कौन से हैं जो परीक्षा में आ सकते हैं। तो मैं उन्नति जैन आप सभी का स्वागत करती हूं द 10 मिनट शो में, जहां पर आज हम चर्चा करने वाले हैं लोकसभा चुनाव 2024 से संबंधित प्रश्न और आम चुनावों से संबंधित ऐसे प्रश्नों की चर्चा करेंगे जो कि आपकी परीक्षाओं में, किसी भी प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना होगी। आज के 10 मिनट शो में आपको 17वीं लोकसभा चुनाव 2019 के भी प्रश्न मिलेंगे, 18वीं लोकसभा चुनाव 2024 के भी प्रश्न मिलेंगे और लोकसभा यानी आम चुनाव या आम सभा से संबंधित भी आपको आज के 10 मिनट शो में प्रश्न मिलने वाले हैं। तो जितने भी स्टूडेंट इस 10 मिनट शो में आ चुके हैं, पहले तो बात ये होगी कि फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और आज के 32 से 33 प्रश्न जो मैं आपके सामने रखूंगी उन सब के उत्तर मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर देना कि आपका क्या उत्तर होगा। मैं प्रश्न पूछने के बाद कुछ 5 से 6 सेकंड रुकूंगी ताकि आपका जो उत्तर है वो मेरे तक पहुंच जाए और सही उत्तर आप तक पहुंच जाए। तो आज शुरू करते हैं। सभी का स्वागत है द 10 मिनट शो में। आज का टॉपिक जो होगा वो होगा लोकसभा चुनाव 2024। देखना होगा 4 जून 2024 को कौन विजित होगा, कौन सी पार्टी सत्ता में आएगी, कौन सी पार्टी विपक्ष में आएगी, वो तो परिणाम होगा। लेकिन एस्पिरेंट होने के नाते हमारा परम कर्तव्य है कि लोकसभा चुनाव से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण एमसीक्यू हो सकते हैं वो हम 10 मिनटों में देख लें और आप 10 मिनटों में इनसे संबंधित सारी जानकारियों को भी देख लेंगे। तो सभी का स्वागत है। सभी स्टूडेंट WiNNERS Institute के टेलीग्राम चैनल को फॉलो कर लीजिए ताकि आपको यहाँ पर पीडीएफ और नोटिफिकेशन बहुत आराम से मिल सके। एमसीक्यू का 10 मिनट शो है तो ध्यान रखना आपका इन्वॉल्वमेंट मुझे 100% चाहिए है। उत्तर सभी मेरे साथ ही देते जाएं तो बेहतर होगा। 2024 में किस क्रम का लोकसभा चुनाव होगा? What order will the Lok Sabha election be held in 2024? 17वीं लोकसभा, 18वीं लोकसभा, 15वीं लोकसभा या फिर 16वीं लोकसभा? प्रश्न बताइए, उत्तर दीजिए कि 2024 में जो लोकसभा चुनाव होने वाले हैं वो किस क्रम के लोकसभा चुनाव होंगे। आप जिस भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे होंगे यहाँ से पक्का दो प्रश्न छपने वाले हैं। जब हमें पता है कि छपने वाले तो क्यों ना व्यवस्थित तैयारी कर ली जाए। 2024 में जो लोकसभा चुनाव होंगे वो 18वीं लोकसभा के चुनाव होंगे जो कि 2024 में आयोजित किए जाएंगे। याद रखना दोस्तों। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक दूसरा, लोकसभा 2024।
में लोकसभा का चुनाव कितने चरणों में आयोजित किया जाएगा? In how many phases will the Lok Sabha election be held in 2024? पांच चरण, छह चरण, सात चरण या फिर आठ चरण। लोकसभा चुनाव 2024 के जो मतदान होंगे वो कितने चरणों में, कितनी अलग-अलग तिथियों में आयोजित किए जाएंगे? तो आप सभी को मैंने इसके पहले ही 10 मिनट शो में लोकसभा चुनाव की जो तिथियां घोषित हुई हैं उसमें ये पूरी पूरी व्याख्या की है। तो उसी से संबंधित ये प्रश्न होगा कि लोकसभा चुनाव का जो आयोजन 2024 में किया जाएगा वो कुल सात चरणों में किया जाने वाला है। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सभी मेरे साथ उत्तर दे रहे होंगे और साथ-साथ में इन प्रश्नों की अच्छी तरह से पकड़ बना रहे होंगे। तीसरा प्रश्न है, 18वीं लोकसभा चुनाव 2024 में मध्य प्रदेश की कितनी सीटों पर आयोजित होने वाला है ये चुनाव? तो अगर आप मध्य प्रदेश के नागरिक हैं तो या फिर मध्य प्रदेश के निवासी हैं तो आपको ये प्रश्न का उत्तर बहुत बेहतरीन तरीके से पता होगा कि election will be held on how many seats of Madhya Pradesh in the 18th Lok Sabha election 2024, 29, 28, 27 या फिर 25। मध्य प्रदेश में कितनी लोकसभा सीटों पर लोकसभा के चुनाव होने हैं भाई साहब, फटाफट बता दो। अगर आपको पता है तो अच्छी बात, और नहीं पता है तो पता हो जाना चाहिए। मध्य प्रदेश में 29 लोकसभा सीटों पर लोकसभा चुनाव आयोजित किए जाएंगे। 18वीं लोकसभा चुनाव 2024 में चुनाव परिणाम किस दिन घोषित किया जाएगा? भैया मैंने आपको बोला है 10 मिनट में मैं आपको लोकसभा चुनाव 2024 से संबंधित सारे प्रश्न जो संभावित हो सकते हैं वो सारे के सारे प्रश्न कराऊंगी, तो वही मेरा उद्देश्य वही है, ठीक है। On which day will the election result be declared in the 18th Lok Sabha election 2024? 4th June 2024, 5th of June 2024, 6 जून और 7 जून। तो आप सभी को मैंने बताया है कि ये लोकसभा चुनाव होंगे 2024 के, उनका जो परिणाम आएगा वो 4 जून 2024 को आने वाला है। तो आंसर होगा fourth of June 2024। Question number fifth है, 2024 तक भारत में कुल वोटरों की संख्या कितनी हो गई है? कितने वोटर्स हैं जो पार्टिसिपेशन करने वाले हैं? What will the total number of voter in the India by 2024? 95 crore, 80 crore, 108 crore या फिर 97 करोड़। मैं फिर से बोलूंगी, अगर आपने वो वाला 10 मिनट शो देखा होगा जिसमें मैंने लोकसभा चुनाव 2024 की पूरी व्याख्या की है, तो उन सारे एस्पिरेंट से ये वाले क्वेश्चंस बहुत आराम से बन रहे होंगे, नहीं तो इसके बाद वो जाकर के जरूर देखना। ये इन सभी आंकड़ों के बारे में मैंने पूरी पूरी चर्चा की है। 2024 लोकसभा चुनाव में 97 करोड़ वोटर्स भागीदारी निभाएंगे, याद रखना। 2024 की लोकसभा चुनाव में पहली बार वोटर देने की वोटरों की संख्या कितनी होगी, ऐसे कितने होंगे जो फर्स्ट टाइम वोटर होंगे? तो भाई क्वेश्चन है, what is the number of first time voters in the 2024 Lok Sabha election? 1.98 crore, 2.8 crore, 3.4 crore या फिर फाइव, 4.4 करोड़, 4.5 करोड़। बताना फर्स्ट टाइम वोटर्स की संख्या 2024 Lok Sabha election में टोटल कितनी होने वाली है? पढ़ा होगा तो ये आंकड़े आपके हाथ में होंगे, नहीं पढ़ा होगा तो इसके बाद जाकर के लोकसभा का 10 मिनट शो देख के आना और इन सारे प्रश्नों का उत्तर दे देना। 1.98 करोड़ फर्स्ट टाइम वोटर्स होंगे जो इस 2024 में इलेक्शन में भागीदारी निभाएंगे। मैं उम्मीद करती हूँ इनमें से आप लोग भी कुछ तो होंगे ही होंगे। ठीक है, लोकसभा के निर्वाचित सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? What is will maximum number of elected members of Lok Sabha? 545, 540, 550 या फिर 530। ये तो स्टैटिक जीके का क्वेश्चन हो गया कि लोकसभा में अधिकतम निर्वाचित सदस्य, निर्वाचित सदस्य लिखा है ये देख लेना, और अधिकतम संख्या दी है ये भी देख लेना। तो भाई अधिकतम निर्वाचित सदस्य की संख्या होती है 550, जिसमें 530 सदस्य राज्यों से चुन के आते हैं और 20 सदस्य केंद्र शासित प्रदेशों से चुन के आते हैं। तो निर्वाचित सदस्यों की अधिकतम संख्या 550 होनी चाहिए। वर्तमान में निर्वाचित सदस्यों की संख्या 543 है, ये भी आपको जानकारी में आ जाना चाहिए। संसद किसे कहा जाता है? What is called parliament? Lok Sabha, Rajya Sabha, राष्ट्रपति या फिर उपरोक्त सभी को। आप सभी को पता है ये ट्रेडिशनल क्वेश्चंस है जो एग्जाम्स में पूछे ही पूछे जाते हैं। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि इन प्रश्नों का उत्तर आप मेरे साथ ही दे रहे होंगे कि संसद पार्लियामेंट किसे कहा जाता है, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति तीनों से मिलकर बनती है पार्लियामेंट, तो पार्लियामेंट तीनों से मिलकर ही बनेगी। क्वेश्चन नंबर 9 है, मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होती है? आप सभी को पता है ये क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछा जाता है। To whom is council of minister collectively responsible? Rajya Sabha, Lok Sabha, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री। चूंकि प्रश्न थोड़ा ध्यान से पढ़ेंगे तो उत्तर आपके हाथ में है। सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होती है मंत्री परिषद, मिनिस्ट्री काउंसिल? तो भाई अब सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होगी। मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरे साथ ही आप लोग कमेंट सेक्शन में उत्तर दे रहे होंगे। वह प्रधानमंत्री कौन है जिन्होंने अपने कार्यकाल के दौरान संसद के अधिवेशन सत्र में भाग नहीं लिया? यह भी एक स्टैटिक क्वेश्चन है, लोकसभा से संबंधित है, ध्यान से देख लो। Who is the prime minister who did not participate in the session of parliament during his tenure? Uh, Atal Bihari Vajpayee, Morarji Desai, Chaudhary Charan Singh, Narendra Modi. तो अगर मैं याद करूंगी इस क्वेश्चन को या इस फैक्ट को, तो मैं तो ऐसे याद करूंगी कि ये ऐसे व्यक्ति है जिनके चरण लोकसभा में नहीं पड़े, तो लोकसभा में चरण नहीं पड़े चौधरी चरण सिंह के। ऐसे याद कर लेना, मेरे हिसाब से मेरे साथ ही याद कर लोगे। लोकसभा में चरण नहीं पड़े चौधरी चरण सिंह के, ये बात भी आप लोग साथ में याद कर लेना। चौधरी चरण सिंह को 2024 में भारत रत्न पुरस्कार की देने की भी घोषणा की गई है, ये तथ्य आपको भी पता होगा।
लोकसभा उपाध्यक्ष अपना त्याग पत्र किसे देता है? तो भैया लोकसभा उपाध्यक्ष त्याग पत्र किसे देगा? लोकसभा उपाध्यक्ष अपना त्याग पत्र लोकसभा अध्यक्ष को देगा। ये प्रश्न स्टैटिक लोकसभा से संबंधित है, ध्यान से उत्तर देते जाना। ठीक है, विधान संविधान के किस अनुच्छेद में लोकसभा के बारे में बताया गया है? In which article of constitution is it mention about the Lok Sabha? Article 32, article 80, 81 या 82। तो सारे प्रश्न के उत्तर अगर मैं दूंगी तो चलेगा नहीं, मुझे कमेंट सेक्शन में 12 नंबर के क्वेश्चन का उत्तर चाहिए है। मैं सबके कमेंट सेक्शन चेक करूंगी, चाहे आप इंस्टाग्राम पे देख रहे हो WiNNERS Institute के इंस्टाग्राम चैनल पर या फिर WiNNERS Institute के यूट्यूब चैनल पर, मैं सबके कमेंट्स देखूंगी और देखूंगी किसने सही उत्तर दिया है कि नहीं दिया है, लोकसभा के बारे में कॉन्स्टिट्यूशन में किस आर्टिकल में बताया गया है। भारत में संसदीय ढांचे में दो अस्थानीय सदनों का चर्चा की गई है। Name two non local house in the parliamentary structure in India. ये क्वेश्चन एक अच्छा ट्रिकी है क्योंकि पूछने का तरीका अच्छा है कि दो अस्थानीय सदनों कौन कौन से हैं। यहाँ पर अस्थानीय सदन नॉन लोकल जो बॉडीज पूछी जा रही हैं वो अप्रत्यक्ष निर्वाचन से संबंधित पूछी जा रही है। स्थानीय बॉडीज होंगी जो प्रत्यक्ष निर्वाचन करेंगी। तो अस्थानीय बॉडीज में अगर आप डालोगे तो राज्यसभा और विधान परिषद, इन दोनों की जो चुनाव है अप्रत्यक्ष निर्वाचन पद्धति के द्वारा होते हैं, इसलिए इन्हें अस्थानीय निकाय या अस्थानीय सदन के रूप में बोला जाएगा। जबकि लोकसभा और विधानसभा दोनों ही स्थानीय सदन है, प्रत्यक्ष निर्वाचन पद्धति के द्वारा इसमें वोटिंग होती है। भारतीय संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? Who presides over the joint session of the Indian Parliament? Rajya Sabha का सभापति, लोकसभा का महासचिव, राष्ट्रपति या लोकसभा अध्यक्ष। बहुत रिपीटली ये क्वेश्चन पूछा जाता है हर एग्जाम में और मैं उम्मीद करती हूँ कि ऐसे क्वेश्चन हर कोई सही भी करता होगा कि भारतीय संसद में जब भी ज्वाइंट अधिवेशन होगा, ज्वाइंट सेशन होगा, तो उसकी जो अध्यक्षता करेगा वो लोकसभा का अध्यक्ष करता है, बुलाता राष्ट्रपति, अध्यक्षता लोकसभा का अध्यक्ष करता है। भारतीय संविधान में संसद के संयुक्त सत्र का वर्णन किस अनुच्छेद में किया गया है? ज्वाइंट सेशन का वर्णन किस आर्टिकल में किया गया है? बहुत कॉमन क्वेश्चन है, आर्टिकल 108 में इसका वर्णन किया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान में संसदीय शासन प्रणाली किस देश के द्वारा ग्रहण की गई है? इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने पार्लियामेंट्री सिस्टम किस देश से अडॉप्ट किया है? तो भैया जो हमें गुलाम करके गया था हमने उसकी ही प्रणाली अपना ली। ब्रिटेन कॉन्स्टिट्यूशन ने से अपने, हमने अपनाया है क्या? संसदीय शासन प्रणाली। अगला प्रश्न है, आम सभा किसे कहा जाता है? अरे भाई, आम सभा जहां पे लोग पार्टिसिपेट करते हैं बड़ी संख्या में, अपने प्रतिनिधि को चुनने को, तो उसी को कहा जाता है आम सभा यानी कि लोकसभा। आम सभा और लोकसभा एक ही है, प्रत्यक्ष निर्वाचन प्रणाली के द्वारा चुने जाते हैं। किस राज्य में लोकसभा की सर्वाधिक सीटें हैं? Which state has the maximum number of Lok Sabha seat? Uttar Pradesh, Madhya Pradesh, Maharashtra या राजस्थान। अगर दिए गए विकल्पों में देखें तो सबसे ज्यादा जो लोकसभा की सीटें हैं वह उत्तर प्रदेश में है, मध्य प्रदेश में तो केवल उनतीस ही है। लोकसभा सदस्य की न्यूनतम आयु कितनी होना चाहिए? अगर आप लोग लोकसभा चुनाव में इस साल तो नहीं खड़े हो पाओगे, अगले पांच सालों के बाद अगर आप खड़ा होना चाहते हो तो आपकी मिनिमम एज कितनी होना चाहिए? तो भाइयों बहनों भैया पच्चीस वर्ष न्यूनतम आयु होना चाहिए प्रत्येक लोकसभा सदस्य की। अगला क्वेश्चन है, 18वीं लोकसभा 2024 में दिव्यांग वोटरों की संख्या कितनी है? What is the number of disable voters in the eighteenth Lok Sabha 2024? एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है और पूछा ही जाना चाहिए। तो दिव्यांग वोटरों की संख्या के बारे में बात की जाए तो कुल 88 लाख दिव्यांग हैंडीकैप्ड हैं जो कि इस बार वोटिंग करने वाले हैं। लोकसभा चुनाव 2024 का अंतिम चरण किस दिनांक को संपन्न होगा? On which date will the last phase of Lok Sabha election 2024 conclude? फिर से वही 10 मिनट शो का क्वेश्चन है, 1 जून को लास्ट चुनाव होगा और 4 जून को रिजल्ट आ जाएंगे। 18वीं लोकसभा चुनाव 2024 के चुनाव में आंध्र प्रदेश में कुल कितनी लोकसभा सीटों पर चुनाव होंगे? तो ये रैंडमली आपको राज्य याद करने पड़े होंगे किस राज्य में कितनी लोकसभा सीटें हैं। चूंकि क्वेश्चन में आंध्र प्रदेश पूछा गया है तो आंध्र प्रदेश में 25 लोकसभा सीटों पर चुनाव होने वाले हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। 2024 में कितने राज्यों में विधानसभा चुनाव आयोजित होने की योजना है? तो भैया ये जो लोकसभा कार्यकाल है, लोकसभा चुनाव का जो टाइम पीरियड है, उसी टाइम पे 4 विधानसभाओं में चुनाव होने वाले हैं, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम। फिर से रिपीट कर रही हूँ, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम। तो ये लोकसभा चुनाव के साथ ही इन 4 राज्यों में भी विधानसभा चुनाव आयोजित होंगे इसी टाइम पीरियड के आसपास। 18वीं लोकसभा चुनाव 2024 कितने राज्यों में सातों चरणों में चुनाव होंगे? ये एक प्रश्न मैं फिर से होमवर्क में डालूंगी क्योंकि कुछ मेहनत तो आप भी करोगे। प्रश्न ये है कि ऐसे कितने राज्य हैं जिसमें सातों चरणों में चुनाव होंगे, उन राज्यों की संख्या बता देना और हो सके तो मुझे कमेंट बॉक्स में उन राज्यों के नाम भी बता देना, बहुत बहुत मेहरबानी हो जाएगी तुम्हारी। ठीक है, होमवर्क है, याद रखना। अगला क्वेश्चन है, 18वीं लोकसभा चुनाव 2024 में कितनी उम्र से अधिक लोगों के लिए घर से वोट करने की सुविधा दी गई है? ये एक अच्छी सुविधा है, अगर आपके घर में ऐसे बुजुर्ग हैं जो वहां तक मतदान केंद्र तक नहीं जा पा रहे हैं तो याद रखना, निर्वाचन आयोग ने पहले जो बुजुर्ग व्यक्ति है उनकी एज 80 निर्धारित की गई थी, लेकिन 2024 के लोकसभा चुनाव में ये एज बढ़ाकर के 85 साल और उससे अधिक के कोई बुजुर्ग व्यक्ति हैं तो वे घर बैठ कर के भी वोट दे सकते हैं। पहले इसकी एज 80 थी, अब 85 हो चुकी है। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा के अधिकतम कार्यकाल कितना होता है? अरे ये तो सबको पता है कि लोकसभा का अधिकतम कार्यकाल 5 साल का होता है, उससे ज्यादा नहीं होता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुसार धन विधेयक सर्वप्रथम किस आ, सदन में लाया जाता है? तो अगर कोई मनी बिल है, मनी रिलेटेड बिल्स हैं, तो वो सबसे पहले कहाँ पर आएंगे? लोकसभा में आएंगे। ये एक स्टैटिक लोकसभा का क्वेश्चन है जो कि परीक्षाओं में पूछा जाता है और मैंने प्रयास किया है कि टेन मिनट में इसको भी इंक्लूड कर दूं। ठीक है, संसद की लोक लेखा समिति का अध्यक्ष किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? तो अगर लोक लेखा समिति का, पब्लिक अकाउंट कमेटी का अध्यक्ष नियुक्त करना है तो लोकसभा अध्यक्ष के हाथ में यह अधिकार दिया जाना चाहिए। सत्रहवीं लोकसभा चुनाव में भाजपा कितनी सीटों पर विजय हासिल की थी? तो इस बार तो भाजपा क्लेम कर रही है कि अब की बार 400 पार, लेकिन 2019 में भाजपा सरकार आई थी और इसने कितना किया था? तो इसने 303 सीटों पर अपनी हिस्सेदारी की थी, ये भी आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में राष्ट्रीय चुनाव आयोग के मुख्य आयुक्त कौन है? तो भैया ये तो पता होना चाहिए सभी करंट अफेयर्स पढ़ने वाले स्टूडेंट को जो सुबह आठ बजे आते हैं। राजीव कुमार ElectionCommission के चीफ कमिश्नर हैं, ज्ञानेश कुमार सुखविंदर ये अन्य सदस्यों में शामिल है। अगला प्रश्न है, सत्रहवीं लोकसभा के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? तो आप सभी को पता है सत्रहवीं लोकसभा चुनाव में लोकसभा का अध्यक्ष जो चुना गया था वो ओम बिरला जी थे। आज के टेन मिनट शो का अंतिम प्रश्न है, प्रथम लोकसभा चुनाव कब आयोजित किए गए थे? फर्स्ट lok sabha election held 1952। मैं उम्मीद करती हूँ कि ये जो लोकसभा से संबंधित प्रश्न है वो आप सभी को कुछ ना कुछ रोमांच लेके आए होंगे, है ना। और आप सभी लोग जो मैंने दो क्वेश्चंस होमवर्क में दिए वो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। सेशन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट के बीच में, ज्यादा से ज्यादा लोगों के बीच में, ताकि लोकसभा से रिलेटेड सबका ज्ञानवर्धन हो सके। आज का जो इनोवेटिव, इनोवेटिव आइडिया है क्वेश्चन आंसर फॉर्म में टेन मिनट शो लाना, आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। मैं मिलूंगी आपको सुबह आठ बजे के करंट अफेयर्स की क्लास में। तब तक के लिए सभी को जय हिंद, जय भारत।